प्रिय छात्रों, आप सभी को Niraj Classes में स्वागत है। आज मैं आप सभी को समीकरण का हल करना बताऊंगा। ये काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है, इसलिए आपको जरूर आना चाहिए और अच्छा लगेगा तो एक लाइक करना है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है सेवन एक्स माइनस सात बट्टे थ्री एक्स बराबर दो और सेकेंड है फाइव एक्स माइनस थ्री बट्टे थ्री प्लस टू एक्स बराबर तीन। देखिए अगर आप स्टेप बाय स्टेप समझते हैं ना, तो आप जैसे मान लीजिए हम इसको हल करना आपको बता रहे हैं, तो इस टाइप के कोई भी समीकरण बिल्कुल आप आसानी से बना लीजिएगा। तो इसलिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन को हल करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ देखिए आपको इधर भी बट्टा है, तो जब ये बट्टा में रहेगा ना तो आपको क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। समझ गए? अगर इधर है तो इधर भी कुछ रहबे करेगा, तो इधर भी रहेगा, तो मान लीजिए बट्टे में इधर यहाँ एक दे देंगे। समझ गए? तो आपको जब भी बट्टे में रहेगा ना तो आपको क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। आपको यह बात ध्यान में ज़रूर रखना होगा कि जब भी कोई मतलब समीकरण में क्या रहे, बट्टे में रहे, तो आप उसको क्या करिएगा, उसको सबसे पहले क्रॉस मल्टीप्लाई करिएगा, यानी तिर्यक गुना कीजिएगा। तो देखिए यहाँ कुछ नहीं है, तो आप चाहे तो एक डाल सकते हैं और मन है तो न भी डाल सकते हैं। हम आपको समझाने के लिए एक डाल देते हैं। तो आपको क्या करना है, इस सात एक्स माइनस सात में एक से गुना करना है, तो बिल्कुल सेम टू सेम क्या रह जाएगा, सात एक्स माइनस सात रह जाएगा। एक से गुना करेंगे तो कोई परिवर्तन नहीं होगा। और यहाँ थ्री एक्स में कितना से गुना करना है, दो से करना है। थ्री एक्स में गुना करना है दो से, समझ गए। जब बट्टा में रहेगा तो आपको क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। अब देखिए एरो के चिन्ह अथवा आपको या जरूर देना है समीकरण बनाते समय। तो सात एक्स माइनस सात बराबर थ्री एक्स में दो से करेंगे तो कितना हो जाएगा, छः एक्स हो जाएगा। अब देखिए, अब तो हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर लिए, करने के बाद इतना आया है। अब आपको क्या करना है, समान राशि को एक तरफ करना है, यानी चर वाला को एक साथ और अचर को एक साथ। तो जो यानी चर यानी एक्स है तो एक्स वाला को एक साथ कर लेंगे और अचर को एक साथ कर लेंगे, यानी समान राशि को एक साथ कर लेंगे। तो देखिए एक्स यानी चर है और यह सात है जो अचर है, तो एक चर वाला को एक साथ और अचर वाला को एक साथ। तो यहाँ चर है, चर वाला है सात एक्स और छः एक्स, तो इस दोनों के एक साथ कर लेते हैं। तो देखिए सात एक्स और इधर प्लस छः एक्स है, तो इसको इधर ले आएंगे तो माइनस छः एक्स हो जाएगा। जब प्लस रहेगा तो माइनस हो जाएगा और माइनस रहेगा तो प्लस हो जाएगा। जब प्लस रहेगा तो आपको उस साइड अगर ले जाइएगा, बराबर से इस साइड से उस साइड कीजिएगा ना, तो चिन्ह चेंज हो जाता है, प्लस के माइनस और माइनस के प्लस, और गुना रहे तो भाग और भाग रहे तो गुना।
तो इधर कितना बच गया, इधर कुछ नहीं यानी छः एक्स है तो इधर ले गए तो जीरो बचा। अब देखिए माइनस सात के हम इधर ले आएंगे, यानी अचर को एक साइड कर देते हैं, तो ये सात है तो इधर आएगा तो प्लस सात हो जाएगा, समझ गए। अब यहाँ देखिए सात एक्स में से छः एक्स घटेगा, सात एक्स में से छः एक्स घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, एक्स हो जाएगा, और ये कितना बचेगा, सात, यानी एक्स के मान कितना हो गया, सात हो गया, समझ गए। एक्स के मान कितना हो गया, सात हो गया, इसीलिए एक्स के मान आपको सात आ गया। तो क्या करना है, अगर बट्टे में कोई क्वेश्चन रहे तो सबसे पहले आपको क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, उसके बाद क्या करना है, अगर समान राशि को एक साथ कर लेना है, चर वाला को एक साथ और अचर वाला को एक साथ। अगर बराबर के इस साइड से उस साइड कीजिएगा तो जोड़ के घटाओ और घटाओ के जोड़, समझ गए, और गुना के भाग और भाग के गुना हो जाता है। तो x के मान कितना आया, सात आया। अब चलिए सेकेंड क्वेश्चन को हल करते हैं। तो देखिए यहाँ भी बट्टे में है तो यहाँ भी क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, यानी इसके नीचे कुछ नहीं तो एक है, तो फाइव एक्स माइनस थ्री में हम एक्स से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, same to same five x minus three ही रह जाएगा। अब तीन में इससे करेंगे, यानी इसके नीचे कुछ नहीं तो एक था, तो यानी क्रॉस मल्टीप्लाई यानी तिर्यक गुना, तो इसमें इससे और इसमें इससे करे हैं, ठीक है। तो फाइव एक्स माइनस थ्री में एक्स से करेंगे तो फाइव एक्स माइनस थ्री, अब तीन यानी थ्री प्लस टू एक्स में तीन से करेंगे, यानी थ्री प्लस टू एक्स में कितना से गुना करना है, तीन से गुना करना है, इस तीन से। अब समझ गए, फाइव एक्स, तो अब लिख लेंगे फाइव एक्स माइनस थ्री और इसमें गुना कर दीजिए, तीन तिहाई नौ और तीन दूना छः एक्स। फिर समान राशि को एक साइड कर लीजिए, तो चर वाला यह है, चर वाला यह है, तो चर वाला को एक साइड और अचर को एक साइड। जो में ए बी सी डी के अक्षर आता है ना वह चर होता है, समझ गए। तो फाइव एक्स और इधर प्लस छः है तो इधर आएगा तो माइनस छः एक्स, समझ गए। इधर नौ है, इधर माइनस तीन है, इधर आएगा तो प्लस तीन हो जाएगा, समझ गए। यह नौ तो यही है, तो चर वाला को एक साइड कर लीजिए, कर लिए और अचर वाला को एक साइड कर लिए। अब देखिए यहाँ भी घटा दीजिए पाँच एक्स और छः, तो जब ये प्लस माइनस रहेगा तो आपको क्या कर देना है, घटाव कर देना है। देखिए समान है, यहाँ भी एक्स है, यहाँ भी एक्स है, तो आपको क्या करना है, आप घटाव कर देना है। तो प्लस और माइनस है तो घट जाएगा, तो छः में से पाँच गया तो एक्स बचेगा, यहाँ प्लस यानी माइनस अधिक है तो माइनस हो जाएगा, और इधर नौ और तीन को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। अब क्या करना है, अब देखिए मान लीजिए कुछ नहीं, एक्स का गुणांक एक है तो इधर माइनस हटाएंगे तो इधर माइनस हम कर देंगे, तो इसीलिए x के मान कितना हुआ, माइनस बारह हुआ। इधर माइनस था ना तो इधर माइनस हम लिया है तो इधर प्लस इधर माइनस हो जाएगा, समझ गए। क्योंकि गुणा में x का गुणांक एक है तो एक से हम बारह में भाग देंगे तो माइ यानी बारह ही आएगा, माइनस है तो माइनस, समझ गए। तो मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा और अच्छा लगा तो एक लाइक और नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।